ये है ftp site Python का और भी एक साइट होती है ftp site. तो चलिए मैं आप लोगों के लिए ftp site शेयर कर देता हूँ। हुआ है जो देखिए Python 3 space double hyphen then उसके बाद वर्जन, देन उसके बाद आप कीबोर्ड से एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए Python का जो लेटेस्ट वर्जन ही इंस्टॉलेशन हुआ है सक्सेसफुल। कमेंट यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए pip3 space double hyphen then उसके बाद वर्जन, जो देखिए इससे आप पिप का वर्जन भी देख पाएंगे, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए Python का सेकेंड मेथड, अगर आप इस कमांड से भी अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, इजीली आपके सिस्टम में इंस्टॉलेशन हो जाएगा Python. Welcome back friends, तो मैं बहुत दिन के बाद आप लोग के लिए फिर से Python का ट्यूटोरियल लेकर आ चुका हूँ। सो आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, सो प्लीज़ इस वीडियो को जरूर एंड तक देखिए। अगर आप एंड तक नहीं देखेंगे तो प्रॉब्लम आ सकती है। सो आज का जो हम लोग टॉपिक देखेंगे Python को कैसे इंस्टॉलेशन करते हैं Linux Mint system में। तो मैं यहाँ पर Linux Mint का लेटेस्ट वर्जन यूज कर रहा हूँ। तो चलिए कैसे इंस्टॉलेशन करते हैं देखते हैं step by step. यहाँ पर मैं आप लोग के लिए एक मेथड नहीं दोनों मेथड दिखाऊंगी। जो भी मेथड आपके लिए अच्छा लगती है आप उस मेथड को अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए देखते हैं step by step. इससे पहले अगर आप लोग ने अभी तक भी networking guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। जब भी आप बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो आप ऑल में जरूर क्लिक करिए। तो यहाँ पर आपको बेसिक टू एडवांस लेवल की networking tutorial and interview and question answer भी मिल जाएगा। आप लोग लाइक शेयर कमेंट कुछ नहीं करते हैं तो देखिए एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज इस वीडियो को देखने के बाद लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए। तो चलिए कैसे Python को इंस्टॉलेशन करते हैं Linux Mint system में। तो देखिए ये है Python की ऑफिशियल वेबसाइट जो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। देन उसके बाद यहाँ पर अगर आप डाउनलोड्स टैब में जाएंगे तो यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए Python का जो लेटेस्ट वर्जन है 3.11.4 वर्जन। अगर आप सोच रहे होंगे जो यहाँ से भी अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो Python का सेटअप इजीली यहाँ से भी डाउनलोड कर पाएंगे, नहीं तो और भी एक मेथड है आप उससे भी Python का सेटअप इजीली डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए मैं आप लोग के लिए सेकेंड मेथड भी शेयर कर दूंगी ए टू जेड। तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में सारे कमेंट का लिंक दे दूंगी, आप इजीली देख के आपके सिस्टम में इंस्टॉलेशन कर पाएंगे Python को, जो है Python का लेटेस्ट वर्जन 3.11.4। एंड आपके सिस्टम में internet connectivity होना चाहिए। अगर आपके पास प्रॉपरली internet connectivity नहीं होगा तो आप डाउनलोड एंड इंस्टॉलेशन करने में टाइम में प्रॉब्लम आ सकती है। तो मैं पहले आप लोग के लिए क्लियर कर देता हूँ। देन उसके बाद हम लोग मूव करते हैं कैसे इंस्टॉलेशन करेंगे। तो यहाँ से मैं एक न्यू टर्मिनल को ओपन कर लेता हूँ। पहले मैं आप लोग के लिए वर्जन चेक करके दिखाई देता हूँ मैं कौन सा वर्जन यूज कर रहा हूँ Linux Mint का। तो देखिए वर्जन चेक करने के लिए जो कमांड है L S B underscore release जो देखिए, देन उसके बाद स्पेस हाइफन ए, देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए Linux Mint का जो लेटेस्ट वर्जन है 21.2 वर्जन। देन उसके बाद हम लोग यहाँ से इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो पहले मैं टर्मिनल को एक बार क्लियर कर लेता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर फर्स्ट जो कमांड यहाँ पर हम लोग अप्लाई करेंगे वो है sudo apt update। तो चलिए मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ sudo apt space update। Then उसके बाद आप आपके सिस्टम का पासवर्ड प्रोवाइड करिए। तो चलिए मैं सिस्टम का पासवर्ड को प्रोवाइड करता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए एपीटी अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा। ये डिपेंडिंग करती है आपके इंटरनेट के स्पीड के ऊपर। अगर आपके इंटरनेट का स्पीड बहुत ही फास्ट है तो ज़्यादा टाइमिंग नहीं लेगा, अगर स्लो है तो टाइमिंग लग सकती है अपडेट होने में। तब तक यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। आई थिंक आप लोग जानते ही होंगे जो networking guruji नाम से एक फेसबुक का पेज है एंड ट्विटर का भी पेज है। अगर आपने फॉलो नहीं किया होगा तो आप जरूर फॉलो कर लीजिए। तो वहां पर भी मैं बहुत सारा इंफॉर्मेशन एंड वीडियोस शेयर करता हूं। तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूंगी। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए एपीटी अपडेट टोटली कंप्लीट हो चुका है, कोई भी एरर नहीं आया है। देन उसके बाद मैं टर्मिनल को एक बार क्लियर कर लेता हूँ। देन उसके बाद सेकंड कमांड क्या है तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए ये है टोटली सेकंड कमांड। तो मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जो देखिए इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में सारे कमांड का लिंक दे दूंगी, आप इजीली देख के इंस्टॉलेशन कर पाएंगे। देन उसके बाद आप कीबोर्ड से एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपके सामने एक मैसेज आ जाएगा जो देखिए do you want to continue, yes and no. तो यहाँ पर आपको कीबोर्ड से वाई बटन को प्रेस करना पड़ेगा। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। इसका जो भी पैकेजेस है ऑटोमेटिकली यहाँ पर इंस्टॉलेशन हो जाएगा। जस्ट यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। जो भी मेथड मैं यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ सेम टू सेम मेथड को अगर आप फॉलो करेंगे तो आपके सिस्टम में भी Python का लेटेस्ट वर्जन इंस्टॉलेशन हो जाएगा Linux Mint system में। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए प्रोग्रेसिंग हो रही है। तो यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा वेट कर ले। तो फाइनली यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए कोई भी एरर नहीं आया है। देन उसके बाद मैं टर्मिनल को एक बार क्लियर कर लेता हूँ। देन उसके बाद थर्ड नंबर कमांड क्या है तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए थर्ड नंबर कमांड है जो देखिए C D space slash T M P। Then उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। तो यहाँ पर हम लोग टीएमपी के अंदर आ चुके हैं। अगर आप ग्राफिकली देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए फाइल्स, फाइल्स को आप ओपन करिए। देन उसके बाद यहाँ पर फाइल सिस्टम में आ जाइए। देन उसके बाद यहाँ पर आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर लीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग टेम्प फोल्डर के अंदर अभी हैं, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं टेम्प फोल्डर के अंदर।
देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग नेक्स्ट कमांड क्या करेंगे, तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए ये है नेक्स्ट कमांड। तो यहाँ से यहाँ पर हम लोग Python को डाउनलोड करेंगे। जो देखिए ये कौन सा साइट है, ये है FTP site. Python का और भी एक साइट होती है FTP site. तो चलिए मैं आप लोगों के लिए FTP site शेयर कर देता हूँ। अगर आप जानते हैं तो ओके, अगर आप नहीं जानते हैं तो आप देख लीजिए, तो आपके लिए बेनिफिट हो सकती है। तो चलिए कौन सा साइट है, जो देखिए ये है साइट। तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी मैं इसका लिंक दे दूंगी। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए Python का ओल्ड वर्जन भी यहाँ पर अवेलेबल है। अगर आप सोच रहे होंगे जो Python 2 वर्जन इंस्टॉलेशन करेंगे तो यहाँ पर Python का 2 वर्जन भी अवेलेबल है एंड Python के यहाँ पर लेटेस्ट वर्जन भी यहाँ पर अवेलेबल है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए Python का कौन सा वर्जन हम लोग यूज कर रहे हैं, जो देखिए लेटेस्ट वर्जन जो है Python 3.11.4 वर्जन। अगर आप यहाँ पर Python की ऑफिशियल वेबसाइट में भी देखेंगे तो यहाँ पर सेम टू सेम है 3.11.4। तो देखिए अगर आप FTP साइट से भी अगर आप डायरेक्टली डाउनलोड करना चाहते हैं Python का सेटअप, वो भी आप कर पाएंगे। जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए 3.11.4, जो देखिए यहाँ पर जो लास्ट अपडेट आया है जो देखिए 7 जून 2023 में लास्ट अपडेट आया है। जस्ट इसके ऊपर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए और भी बहुत सारा फॉर्मेट यहाँ पर आपके सामने दिखाई देगा। जो देखिए यहाँ पर EXE फाइल है, जिप फाइल है एंड यहाँ पर यहाँ पर अदर्स बहुत सारा फाइल यहाँ पर आपके सामने दिखाई देगा। यहाँ पर लिनक्स भी अवेलेबल है, विंडोज भी अवेलेबल है एंड मैक भी अवेलेबल है। तो यहाँ पर हम लोग फिलहाल लिनक्स यूज कर रहे हैं। तो लिनक्स के लिए यहाँ पर आपको एक ये फाइल को आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। जो देखिए जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, जो देखिए Python hyphen three point eleven point four dot T G Z, जो देखिए ये भी लास्ट अपडेट हुआ है जो देखिए 6 जून 2023 में। अगर आप यहाँ से भी डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से इजीली डाउनलोड हो जाएगा। देन उसके बाद आप इजीली इंस्टॉलेशन कर पाएंगे। अगर आप सोच रहे होंगे जो नहीं मैं यहाँ से डाउनलोड नहीं करूंगी, जस्ट फॉर एक कमांड मैं यहाँ पर अप्लाई करूंगी तो अप्लाई करने के बाद ऑटोमेटिकली यहाँ पर सेटअप डाउनलोड हो जाएगा। जो है यह है टोटली कमांड। देन उसके बाद आप कीबोर्ड से एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए Python का लेटेस्ट वर्जन यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। तो मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, आपके सिस्टम में internet connectivity होना चाहिए। अगर आपके पास नहीं होगा तो ये डाउनलोड नहीं होगा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए Python सक्सेसफुली यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है, कोई भी एरर नहीं आया है। देन उसके बाद मैं टर्मिनल को एक बार क्लियर कर देता हूँ। देन उसके बाद अगर आप इसको भी देखना चाहते हैं तो आप देख पाएंगे। तो इसके लिए यहाँ पर आप फाइल्स में आ जाइए। फाइल्स में आने के बाद यहाँ पर सॉरी देन उसके बाद यहाँ पर आपको फाइल सिस्टम में जाना पड़ेगा। फाइल सिस्टम में जाने के बाद यहाँ पर आप टेम्प फोल्डर को ओपन करिए। टेम्प फोल्डर को ओपन करने के बाद ये है टोटली सेटअप। देन इस सेटअप को आपको एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। एक्सट्रैक्ट करने के लिए यहाँ पर आपको एक कमांड अप्लाई करना पड़ेगा। कमांड क्या है तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो देखिए ये है एक्सट्रैक्ट करने के लिए जो है टोटली कमांड। देन उसके बाद आप कीबोर्ड से एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद ही यहाँ पर आप देख पाएंगे एक्सट्रैक्ट टोटली कंप्लीट हो चुका है। अगर आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर फाइल्स को ओपन करिए, देन उसके बाद टेम्प फोल्डर को ओपन करिए, देन उसके बाद ये है टोटली सेटअप था। तो एक्सट्रैक्ट करने के बाद यहाँ पर आ चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग नेक्स्ट कमांड क्या करेंगे तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट कमांड यहाँ पर हम लोग देखने के लिए just for L S command को यहाँ पर हम लोग अप्लाई करेंगे। देन उसके बाद यहाँ पर एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए बहुत सारा फाइल्स दिखाई दे रही है। तो जस्ट यहाँ पर आपको एक कमांड को अप्लाई करना पड़ेगा। कौन सा कमांड है तो चलिए देखते हैं। तो इसके लिए जो कमांड यहाँ पर आपको टाइप देना, टाइप करना पड़ेगा जो है सी डी। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए ये है Python hyphen three point eleven point four version. तो यहाँ से आप टोटली कॉपी कर लीजिए, नहीं तो आप लिख भी सकते हैं, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंडिंग होते हैं। देन उसके बाद आप कीबोर्ड से एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर हम लोग Python फोल्डर के अंदर इस बार आ चुके हैं। तो मैं एक बार टर्मिनल को एक बार क्लियर कर लेता हूँ। तो आई होप आप लोग अच्छी तरह से देख पाएंगे। तो देखिए मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ। जो देखिए हम लोग पहले सेटअप को डाउनलोड किए हैं, डाउनलोड करने के बाद एक्सट्रैक्ट किए हैं, एक्सट्रैक्ट करने के बाद इस फोल्डर के अंदर हम लोग अभी आ चुके हैं। जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए टेम, देन उसके बाद Python 3.11.4 वर्जन। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग नेक्स्ट कमांड क्या करेंगे तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आपको L S, just for L S command को यहाँ पर टाइप करना पड़ेगा। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए बहुत सारा ऑप्शन दिखाई दे रही है। जो देखिए कॉन्फ़िगर डॉट साप, देन उसके बाद कॉन्फ़िगर, देन उसके बाद, आ, install hyphen S H, then उसके बाद लाइसेंस, देन उसके बाद बहुत सारा दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर हम लोग कौन सा, आ, यहाँ पर इंस्टॉलेशन करेंगे, तो यहाँ पर तो इंस्टॉलेशन का कोई भी, आ, ईएक्सी फाइल नहीं होती है, आई थिंक आप लोग जानते ही होंगे। तो यहाँ पर आपको एक कमांड को अप्लाई करना पड़ेगा, जस्ट फॉर एक कमांड। कौन सा कमांड है तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। तो कमेंट यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए फुल स्टॉप, देन उसके बाद slash configure space double hyphen enable hyphen optimization, just ये यहाँ पर आपको ये कमेंट अप्लाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पर कॉन्फ़िगर कौन सा है, ये है टोटली कॉन्फ़िगर।
देन उसके बाद कॉन्फ़िगर के बाद यहाँ पर आपको स्पेस देके डबल हाइफन, देन उसके बाद एनेबल हाइफन ऑप्टिमाइजेशन जस्ट यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा। देन उसके बाद आप कीबोर्ड से एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर चेकिंग होना स्टार्ट हो चुका है। तो देखिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। जो भी मेथड मैं यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ सेम टू सेम मेथड को अगर आप फॉलो करेंगे तो आप इजीली इंस्टॉलेशन हो जाएगा Python का latest version Linux Mint system में। अगर आप सोच रहे होंगे जो मैं यहाँ पर यूबंटू यूज कर रहे हैं, अगर आप यूबंटू यूज कर रहे हैं तो यूबंटू में कैसे Python को इंस्टॉलेशन करेंगे, अगर आपको नहीं पता है तो मैं इसके ऊपर पहले से ही एक ट्यूटोरियल क्रिएट किया हूँ। आई थिंक आप लोगों ने देखा होगा, अगर नहीं देखा होगा तो आप प्लीज चैनल में जाइए। पहले चैनल में जाने के बाद प्लेलिस्ट में जाइए। प्लेलिस्ट में जाने के बाद वहां पर आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा जो है Python नेटवर्क ऑटोमेशन। तो वहां पर आपको ए टू जेड आपको ट्यूटोरियल मिल जाएगा जो Python को कैसे इंस्टॉलेशन करते हैं एंड यहाँ पर पाईचार्म, देन उसके बाद एनाकोंडा Python, देन उसके बाद Python नेटवर्किंग का ऑटोमेशन कैसे होती है, ए टू जेड इंफॉर्मेशन है। तो मैं कोशिश करूंगी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक देने के लिए। तो देखिए यहाँ पर चेकिंग हो रही है, तो यहाँ पर आपको जस्ट फॉर वेट करना पड़ेगा। तो फाइनली यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए टोटली कंप्लीट हो चुका है, यहाँ पर कोई भी एरर नहीं आया है। देन उसके बाद मैं टर्मिनल को एक बार क्लियर कर लेता हूँ। देन उसके बाद नेक्स्ट कमांड यहाँ पर क्या अप्लाई करेंगे तो चलिए देखते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए नेक्स्ट कमांड है sudo make alt install. Then उसके बाद आप कीबोर्ड से एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद भी यहाँ पर भी आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। जो भी मेथड मैं शेयर कर रहा हूँ सेम टू सेम मेथड को अगर आप फॉलो करेंगे तो आपके सिस्टम में भी प्रॉपरली इंस्टॉलेशन हो जाएगा Python का लेटेस्ट वर्जन जो है 3.11.4 वर्जन। एंड यहाँ पर मैं Linux Mint यूज कर रहा हूँ जो है लेटेस्ट वर्जन। तो आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका होगा जो कैसे इंस्टॉलेशन करते हैं step by step. तो मैं यहाँ पर आप लोग के लिए एक मेथड दिखाई दे रहा हूँ, देन उसके बाद मैं आप लोग के लिए और भी एक मेथड दिखाऊंगी। अगर आप दोनों में जो भी आपके लिए अच्छे लगती है आप उस मेथड को अप्लाई कर पाएंगे। जब भी आप इंस्टॉलेशन करेंगे Python को आपके सिस्टम में internet connectivity होना चाहिए। अगर आपके पास प्रॉपरली internet connectivity नहीं होगा तो Python जब भी आप इंस्टॉलेशन करेंगे सिस्टम में तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है। तो मैं पहले आप लोग के लिए क्लियर कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर इंस्टॉलेशन होने में थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो तब तक मैं काम करता हूँ इस ट्यूटोरियल को थोड़ा सा पॉज कर लेता हूँ। आप देख पा रहे हैं जो देखिए ये टोटली कमांड भी कंप्लीट हो चुका है। जब भी आप इस कमांड को अप्लाई करेंगे तो थोड़ा सा आप टाइम दीजिए, मिनिमम फाइव टू सिक्स मिनट। जो कमांड यहाँ पर हम लोग ने जो अप्लाई किए थे वो है sudo make alt install. Then उसके बाद मैं टर्मिनल को एक बार क्लियर कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए एक यहाँ पर वार्निंग का मैसेज आ रही है, जो देखिए इस वार्निंग को मैसेज को हम लोग स्किप कर देते हैं। देन उसके बाद मैं टर्मिनल को एक बार क्लियर कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको लास्ट एक कमांड अप्लाई करना पड़ेगा। इस कमांड को देने के बाद ही आपके सिस्टम में Python इंस्टॉलेशन हो जाएगा सक्सेसफुली। तो चलिए कमांड क्या है देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए sudo make install just for एक कमांड यहाँ पर आपको अप्लाई करना पड़ेगा। देन उसके बाद आप कीबोर्ड से एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद आपके सिस्टम का पासवर्ड यहाँ पर आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो चलिए मैं इस सिस्टम का जो भी पासवर्ड है यहाँ पर मैं प्रोवाइड करता हूँ। देन उसके बाद एंटर बटन को प्रेस करता हूँ। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद ही यहाँ पर आप देख पाएंगे प्रॉपरली जो भी इसका कमांड है यहाँ पर रन होना स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पर भी आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा मिनिमम फाइव टू सिक्स मिनट। तो जस्ट फॉर वेट करिए और कुछ भी नहीं। तो जो भी मेथड मैं यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ सेम टू सेम मेथड को अगर आप फॉलो करेंगे तो आपके सिस्टम में भी प्रॉपरली इंस्टॉलेशन हो जाएगा Python का लेटेस्ट वर्जन। आप लोग लाइक शेयर कमेंट कुछ नहीं करते तो देखिए एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज इस वीडियो को देखने के बाद लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए एंड सब्सक्राइब जरूर करिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए। अगर आप बेल आइकन को प्रेस नहीं करेंगे तो आपको कैसे पता चलेगा न्यू वीडियो कब आ रही है। तो जब भी आप बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो आप ऑल में जरूर क्लिक करिए। तो देखिए यहाँ पर प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो चुका है, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। तो तब तक मैं काम करता हूँ, इस ट्यूटोरियल को थोड़ा सा पॉज कर लेता हूँ। ये टोटल कंप्लीट हो जाने के बाद बाकी सारा जो भी प्रोसेस है उस प्रोसेस को हम लोग step by step कंटिन्यू करेंगे। फाइनली यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए इंस्टॉलेशन टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर भी आपके सामने जो देखिए यहाँ पर वार्निंग का मैसेज आ रही है। तो चलिए मैं इसको टोटली स्किप कर लेता हूँ। देन उसके बाद मैं टर्मिनल को एक बार क्लियर कर लेता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग ने जो Python को इंस्टॉलेशन किया है सक्सेसफुली यहाँ पर रन कर रही है कि नहीं एक बार देखता हूँ। तो चलिए यहाँ पर Python को फर्स्ट हम लोग verification command को देखेंगे। जो देखिए इस कमांड से आप देख पाएंगे जो देखिए आपके सिस्टम में Python का कौन सा वर्जन है, Python 10 वर्जन है, नहीं 11 है, नहीं 8 है, नहीं 7 है, इस कमांड से देख पाएंगे। तो कमांड क्या है तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। जो देखिए कमांड है Python P Y T H O N, then उसके बाद यहाँ पर आपको 3, देन उसके बाद यहाँ पर स्पेस दीजिए, देन उसके बाद डबल हाइफन, देन उसके बाद यहाँ पर वर्जन टाइप करिए। तो कॉमन क्या हुआ है जो देखिए Python 3 space double hyphen, then उसके बाद वर्जन, देन उसके बाद आप कीबोर्ड से एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए Python का जो लेटेस्ट वर्जन ही इंस्टॉलेशन हुआ है सक्सेसफुली, एंड इस कमांड से आप देख पाएंगे Python का वर्जन क्या है। उसके बाद यहाँ पर हम लोग एक Python का एक प्रोग्राम रन करके भी देखते हैं जो सक्सेसफुली रन हो पा रही है कि नहीं। तो चलिए स्टार्ट करने के लिए यहाँ पर आपको एक कमांड अप्लाई करना पड़ेगा। जो देखिए Python यहाँ पर टाइप करिए P Y T H O N Python, then उसके बाद थ्री, देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस करिए। देन उसके बाद हम लोग Python के अंदर आ चुके हैं। देन उसके बाद ही आप कोई भी प्रोग्राम रन कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पर हम लोग एक basic programe run करके देखते हैं। जो देखिए प्रिंट, देन उसके बाद कोलोन, देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग कोई भी एक कमांड दे देते हैं हेलो वर्ल्ड, जो देखिए आप कोई भी दे सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंडिंग होगा। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस करिए, जो देखिए सक्सेसफुली आउटपुट आ रही है। तो ऐसे करके आप देख पाएंगे जो देखिए Python प्रॉपरली इंस्टॉलेशन हुआ है कि नहीं। इंस्टॉलेशन होने के बाद आप कोई भी एक प्रोग्राम को रन करके देखिए। तो देखिए सक्सेसफुली आउटपुट आ रही, सक्सेसफुली हो चुका है इंस्टॉल सिस्टम में। देन उसके बाद यहाँ पर आप कोई भी प्रोग्राम को रन कर पाएंगे। अगर आप कोई भी यहाँ पर मैथमेटिक्स भी रन करना चाहते हैं तो यहाँ पर इजीली रन कर पाएंगे। जो देखिए फाइव माइनस टू, देन उसके बाद यहाँ पर थ्री आउटपुट आ रही है। देन उसके बाद फोर इंटू टू, देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस करिए, एट आ रही है। देन उसके बाद सिक्स डिवाइडेड टू, देन उसके बाद थ्री फाइव जीरो दिखाई दे रही है। तो आप ऐसे करके कोई भी प्रोग्राम को रन कर पाएंगे Python के अंदर। देन उसके बाद Python से एग्जिट होंगे कैसे, एग्जिट होने के लिए यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा E X I T, then उसके बाद फर्स्ट ब्रैकेट, देन उसके बाद सेकेंड ब्रैकेट को यहाँ पर टाइप करना पड़ेगा। देन उसके बाद एंटर बटन को प्रेस करेंगे तो Python से आप एग्जिट हो जाएंगे। हमको स्टार्ट करने के लिए जस्ट पर यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा P Y T H O N three, जो देखिए हम लोग ने जो इस कॉमन को रन किए हैं। देन उसके बाद Python के अंदर आ चुके हैं। देन उसके बाद आप कोई भी प्रोग्राम कर लीजिए। अगर आपका प्रोग्राम हो चुका है देन उसके बाद एग्जिट होना चाहते हैं तो आप ई एक्स आई टी, देन उसके बाद first bracket and second bracket को क्लोज करके एंटर बटन को प्रेस कर देंगे तो Python से एग्जिट हो जाएंगे। सो आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। देन उसके बाद मैं टर्मिनल को एक बार क्लियर कर लेता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर तो हम लोग ने Python को इंस्टॉलेशन किया है, पिप को तो इंस्टॉलेशन नहीं किया है। अगर आप पिप को भी इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो वो भी कर पाएंगे। तो कैसे पिप को इंस्टॉलेशन करते हैं तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं step by step. पिप को इंस्टॉलेशन करने के लिए ये है totally command sudo apt install python three hyphen pip. Then उसके बाद आप कीबोर्ड से एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपके सामने एक मैसेज आ जाएगा जो देखिए do you want to continue, yes and no. तो यहाँ पर आपको कीबोर्ड से वाई बटन को प्रेस कर दीजिए। देन उसके बाद एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर पिप का जो भी पैकेजेस है यहाँ पर इंस्टॉलेशन होना स्टार्ट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। इससे पहले हम लोग ने Python को इंस्टॉलेशन किए थे। देन उसके बाद इस बार हम लोग पिप को इंस्टॉलेशन कर रहे हैं। जो देखिए जब भी हम लोग ने Python को इंस्टॉलेशन कर रहे थे तो वहां पर आपके सामने जो देखिए वार्निंग का मैसेज आ रही थी, किसके लिए पिप इंस्टॉलेशन नहीं था। जब हम लोग ने इस बार पिप को इंस्टॉलेशन कर लिया है, कोई भी एरर नहीं आया है, जो देखिए सक्सेसफुली हो चुका है। देन उसके बाद मैं एक बार टर्मिनल को एक बार क्लियर कर लेता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर पिप जो इंस्टॉलेशन हुआ है वो हम लोग देखेंगे कैसे, तो देखिए उसके लिए भी एक कमांड है पिप का वर्जन चेक करने के लिए। तो कमांड क्या है इस बार हम लोग देखते हैं। कमांड यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए pip three space double hyphen then उसके बाद वर्जन, जो देखिए इससे आप पिप का वर्जन भी देख पाएंगे, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। सो आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका होगा जो Python को कैसे इंस्टॉलेशन करते हैं Linux Mint system में। देन उसके बाद पिप को भी कैसे इंस्टॉलेशन करते हैं वो भी मैं आप लोग के लिए शेयर कर चुका हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर मैं आप लोग के लिए और भी एक इंफॉर्मेशन शेयर कर देता हूँ, नहीं तो बाद में जाके आपको प्रॉब्लम आ सकती है। जो देखिए यहाँ पर तो हम लोग ने सक्सेसफुली पिप को इंस्टॉलेशन कर लिया है। देन उसके बाद यहाँ पर आप टाइप करिए पी आई पी, देन उसके बाद थ्री, देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर जो भी आउटपुट आ रही है सेम टू सेम ऐसा ही आपको आना चाहिए। अगर यहाँ पर कोई भी एरर आ रही है, कुछ कोड आ रही है, तो मान के चलिए प्रॉपरली रन नहीं हुआ है। तो मैं आप लोग के लिए पहले ही क्लियर कर देता हूँ। सो आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। जब भी आप Python को इंस्टॉलेशन करेंगे तो देन उसके बाद आप पिप को भी इंस्टॉलेशन करिए। पिप को इंस्टॉलेशन करने के बाद इस कमांड को एक बार देख लीजिए जो सक्सेसफुली आउटपुट आ रही है कि नहीं। जो देखिए कमांड है pip3, देन उसके बाद और भी एक कमांड है जो देखिए pip, इस कमांड से भी आप देख पाएंगे सेम टू सेम ही आउटपुट आपके सामने आ जाएगा। जो देखिए same to same output. So I hope आप लोग को क्लियर हो चुका होगा जो कैसे Python को इंस्टॉलेशन करते हैं Linux Mint system में। तो देखिए ये है फर्स्ट मेथड। अगर आप इस मेथड से अप्लाई करना चाहते हैं तो ओके, अगर आप सोच रहे होंगे जो नहीं मैं इस मेथड को अप्लाई करना नहीं चाहता हूँ, बहुत ही क्रिटिकल है, तो मैं आप लोग के लिए सेकेंड मेथड भी शेयर कर देता हूँ। तो चलिए सेकेंड मेथड क्या है इस बार हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए Python का सेकेंड मेथड, अगर आप इस कमांड से भी अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, इजीली आपके सिस्टम में इंस्टॉलेशन हो जाएगा Python. तो देखिए यहाँ पर जो फर्स्ट जो कमांड यहाँ पर हम लोग ने जो अप्लाई किए थे वो है सुडो एपीटी अपडेट। देन उसके बाद यहाँ पर आपको सेकंड कमांड अप्लाई करना पड़ेगा जो देखिए sudo apt install software hyphen properties hyphen common. Then उसके बाद sudo add apt repository ppa देन उसके बाद यहाँ पर आपको डायरेक्टली इंस्टॉलेशन करना पड़ेगा sudo apt install python 3.11.4 जो लेटेस्ट वर्जन है। देन उसके बाद जब भी आप इंस्टॉलेशन हो चुका है देन उसके बाद Python को एक बार वर्जन को चेक करके देख लीजिए जो सक्सेसफुली हुआ है कि नहीं। देन उसके बाद अगर आप सोच रहे होंगे जब मैं पिप को भी इंस्टॉलेशन करना चाहता हूँ तो हम लोग ने अभी अभी जो कमांड यहाँ पर अप्लाई किए हैं पिप कमांड को इंस्टॉलेशन करने के लिए, उस कमांड से भी आप इंस्टॉलेशन कर पाएंगे पिप को। सो आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में सारे कमांड का लिंक दे दूंगी, आप इजीली देख के इंस्टॉलेशन कर पाएंगे आपके सिस्टम में। सो आई होप क्लियर हो चुका होगा। फिर भी कोई भी डाउट आ रही है, कुछ भी क्वेश्चन आ रही है, कुछ भी एरर आ रही है इंस्टॉलेशन के टाइम में, तो आप प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर दे दीजिए, तो मैं आप लोग के लिए जरूर हेल्प कर दूंगी। तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में Python की ऑफिशियल वेबसाइट का भी लिंक दे दूंगी। देन उसके बाद यहाँ पर मैं Python की FTP साइट का भी लिंक दे दूंगी। अगर आप डायरेक्टली यहाँ से भी इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अगर आप नहीं जानते हैं तो मैं इसके ऊपर पहले से एक ट्यूटोरियल क्रिएट किया हूँ, आप देख लीजिए, नहीं तो प्रॉब्लम आ सकते हैं। अगर आप जानते हैं तो ओके, कोई बात नहीं। अगर आप सोच रहे हैं नहीं मैं FTP साइट से करूंगी, तो FTP साइट से आप देख लीजिए अभी कौन सा वर्जन यहाँ पर रिलीज हुआ है, तो उसी हिसाब से आप यहाँ से फाइंड कर लीजिए जो लेटेस्ट वर्जन कौन सा है। सो आई होप क्लियर हो चुका होगा। तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं इस दोनों का लिंक दे दूंगी। अगर आप लोग ने अभी तक भी networking guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। तो इससे क्या होगा, मैं जब भी नया वीडियो दूंगी तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आप लोग लाइक शेयर कमेंट कुछ नहीं करते हैं तो देखिए एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज इस वीडियो को देखने के बाद लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए। अगर आप सोच रहे होंगे जो विंडोज 11 के ऊपर अगर आप और भी डिटेल्स में ट्यूटोरियल जानना चाहते हैं तो यहाँ पर पहले से अवेलेबल है। आप डायरेक्टली प्लेलिस्ट में आ जाइए। प्लेलिस्ट में आने के बाद आप डायरेक्टली विंडोज 11 का ऑल ट्यूटोरियल देख पाएंगे, जो देखिए ऑलमोस्ट 60 वीडियोस यहाँ पर अवेलेबल हैं। अगर आप Python नेटवर्क ऑटोमेशन के बारे में और भी डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए मैंने एक प्लेलिस्ट क्रिएट किया है, जो देखिए ऑलमोस्ट 30 वीडियोस यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो यहाँ पर विंडोज 10, देन उसके बाद यहाँ पर विंडोज 11, देन उसके बाद लिनक्स एंड मैक में भी कैसे इंस्टॉलेशन करते हैं, ए टू जेड इंफॉर्मेशन है। तो आप जरूर इस प्लेलिस्ट में जाके विजिट करिए अगर आप नहीं जानते हैं तो। अगर आप सोच रहे होंगे जो मैं यहाँ पर Python को कैसे इंस्टॉलेशन करेंगे यूबंटू सिस्टम में, अगर आप नहीं जानते हैं तो मैं इसके ऊपर पहले से ही एक ट्यूटोरियल क्रिएट किया हूँ, आई थिंक आप लोग ने देखा होगा। अगर नहीं देखा होगा तो आप प्लीज इस ट्यूटोरियल को जरूर देख लीजिए। तो यहाँ पर मैंने A to Z information share किया है, जो देखिए Python का कैसे इंस्टॉलेशन करते हैं यूबुंटू सिस्टम में। सो आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। फिर भी कोई भी डाउट आ रही है, कुछ भी क्वेश्चन आ रही है तो आप प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर दे दीजिए, तो मैं आप लोग के लिए जरूर हेल्प कर दूंगी। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही। सो आने वाले दिन में हम लोग और भी advance to advance networking tutorial मैं जरूर आप लोग के लिए लेकर आ जाऊंगी। So please like share and subscribe करना ना भूलिए। इसके साथ आप जरूर फेसबुक एंड ट्विटर का भी पेज मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप उसको भी जरूर लाइक एंड फॉलो कर लीजिए। एंड इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में सारे कॉमन के लिंक दे दूंगी, आप इजीली देख के इंस्टॉलेशन कर पाएंगे Python को Linux Mint system में। तो मैं यहाँ पर Linux Mint का लेटेस्ट वर्जन यूज किया हूँ। सो आई होप क्लियर हो चुका होगा। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.